हेलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे यूट्यूब चैनल जारेडा उनलाइन क्लासीज में बच्चों आज हम सभी सॉल्फ करेंगे हमारी सब्जेक्ट इन्वार्मेंटल स्टडीज की वर्कशीट क्लास फिफ्ट वर्कशीट नमबर फिफ्टेन चैप्टर है बच्चों एट एट फॉर मॉस्किटोस पार्ट तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी ओकी नेक्स्ट कोशन टू देखिए गुड हैल्थ इस बेस ओफ आफ लाइफ वाट प्रिकॉशन शूद वी टेक तो अची दिस बच्चों अच्छी हैल्थ हमारी जो लाइफ है उसका बेस होता है तो हमें इसके लिए क्या क्या प्रिकॉशन लेने चाहिए तो देखिए ब अर्ली इंदी मॉर्निंग रोज सुबह बच्चों हमें वाक पर जाना चाहिए ठीके सेकिंड है बच्चों वी शुड़ डू एक्सरसाइज एंड योगा हमें एक्सरसाइज और योगा करनी चाहिए थर्ड हमें बच्चों खाना एकदम अच्छा लेना चाहिए तो वी शुड़ टेक नुट्रिशियस पोश्टिक खाना खाना चाहिए फूड ओके नेक्स्ट है वी शुड़ ड्रिंक प्लैंटी ओफ वाटर ठीके बच्चों नेक्स्ट कोशन देखी बच्चों रीड दी गीवन सेंटेंस केयर फूली और बार्क योर रेस्पॉंस एस ट्रू और फॉल्स बच्चों देखी आप सभी को सेंटेंस पढ़कर बताना है कि कौन सा ट्रू है और कौन सा फॉल्स है तो बच्चों हमें हमारे जो एर कूलर है उन्हें एक सब्ता में क्लीन करना चाहिए बिल्कुल सही keeping fish in water can prevent breeding of mosquitoes बचों मचलियों को अगर हम पानी में रखते हैं तो उससे क्या मच्छर कम होते हैं बिल्कुल यह हमारा सही है ठीक है डेंगुएं चिकनगुनिया आन्ट कॉस बाइ मॉस्किटो बाइटिंग तो बचों मॉस्किटो के खाने से हमें यह बिमारिया होती है ठीक है तो यहां पे false आएगा यहां लिखर नौट लेकिन यह हमें इनसे होती है बिमारिया ठीक है next hemoglobin is found in our blood बचो hemoglobin हमारे खून में पाया जाता है यह भी बिलकुल सही है next है बचो question 4 this is the report, blood report of आरती, read the report and answer the following question, अब बचो देखे हमें आरती की यह report पढ़के और यहां पे इनका बताना है ठीक है what is the amount of hemoglobin in the blood of आरती, बचो आरती की hemoglobin में कित्ता blood है, 8 GM per dl what should be the normal range of hemoglobin in a blood of healthy person, बचो एक healthy person के blood में कित्ता hemoglobin होना चाहिए, 12 to 16 GM per dl आरती बचो आरती को क्या हुआ था, तो देखे बचो आरती को एनेमिया हुआ है ठीक है, क्योंकि उसमें hemoglobin कम है, which food item should be included in the diet to keep away this condition, बच्चो इस condition एनेमिया को दूर रखने के लिए हमें कौन-कौन से खाना खाना चाहिए तो देखे बच्चो पल्सिस, दाले हमें खाने चाहिए लीफी वेजिटेबल्स खाने चाहिए परहरी पत्तेदार सबजियां ठीक हें apples हमें खाने चाहिए गवावा हमें खाना चाहिए ड्राइ फ्रूट्स हमें खाने चाहिए जैगरी जैगरी यानि गुर हमें खाना चाहिए पोमो ग्रेनेट और अनार भी हमें खाना चाहिए इस तरह से बच्चों इस सभी चीजों को हमें हमारे खाने में इंक्लूट करना है नेक्स्ट कोशन नमबर फाइव आंसर दा फॉलॉइं कोशन नेक्स्ट है बच्चों देखिए तो बच्चों देखिए अगर हम आपके घर के आसपास अगर मौच्छर हो रहे हैं तो आप कैसे उनको प्रिवेंट कर सकते हैं कैसे उनको फैलने से रोख सकते हैं तो देखिए बच्चों फर्स्ट है बच्चों हमारे आसपास और लोकेलेटी में पानी खटा नहीं होने देना है कैरोसीन शुड़ बी आड़ेड टूदी इस्टेगनेट वाटर पानी में बच्चों क्या छीड़कना है कैरोसीन का तेल ठीके मौस्किटो नैट बच्चों हम सभी को यूज़ करनी हैं ताकि वो हमें ना खाएं मौस्किटो नैट बच्चों हमें भी करनी बच्चों करनी खाता लोच्कों करनी च्चों करनेट विद गाला सेट्चों करना है करके सुखाना है ठीक है next to prevent mosquito breeding around our home make an attractive poster to make people aware about it बच्चो देखिए आप सभी को यहां पे मच्छर से बचने के लिए एक बहुत अच्छा सा पोस्टर बनाना है और लोगों को जागरुक करना है next है बच्चो लाइफ इसके रेन वाटर हार्वेस्टिंग और ग्राउन वाटर द sources are limited and its demand is very high बच्चो पीने के लिए जो पानी है वो बहुत limited है उसकी डिमांड बहुत हाई है so we all need to work on the concept of water conservation तो बच्चो हम सभी को water conservation पे काम करना चाहिए इन दिस रिगार्ड कलेक्टिंग रेन वाटर थ्रो रेन वाटर हार्वेस्टिंग और रिचाजिंग ग्राउन harvesting is the process of collecting and storing rainwater बच्चो rainwater harvesting क्या है यह process है rainwater को इखटा करना और store करना Recharging groundwater is an easy way to meet water requirement during crisis period बच्चो जब पानी की कमी हो जाती है तो उस समय पे recharging groundwater एक बहुत अच्छा तरीका है activities for students question number one suggest two ways by which you can easily collect rainwater at home and use it बच्चो आप सभी को यहाँ पे बताना है कि किस तरह से आप घर पे पानी को बारिश के पानी को खटा करके और उसे घर में use कर सकते हैं तो बच्चो देखिए इसका answer में यहाँ से लिख रही हूँ ध्यान रखिएगा मेरे पास थोड़ा space कम है बच्चो आप राव één इनकरीजाग बारिश कि को जपीक हैं, पानी को पानी खटा होता है बारिश का वो पानी धीरे धीरे हमारे जमीन में चले जाता है और इसी से जो water level है वो increase होता है Next बचो संसकार शाला International Literacy Day is observed on 8 September every year to make people aware of the importance of literacy which no doubt is a matter of dignity and human right Let us tell you that it is a key component of the UN's sustainable development goals तो बचो आप सभी को पता होना चाहिए कि हर साल 8 September को हम International Literacy Day celebrate करते है A person who never made a mistake, never tried anything new बचो जो कभी गलती नहीं करता वो कभी कुछ नया करने की नहीं सोसता है Next बचो food and drink make and eat vegetable sandwich activity learn to identify species by their fragrance Game which of us did jump higher Daily routine include the following habit in your daily routine Begin your day by greeting your parents Brush your teeth twice a day, take a bath daily Drink plenty of water and eat a balanced diet Avoid touching your face and wash your hands frequently Complete or hunger on time तो बच्चो इस तरह से आप सभी को अपनी वर्क्षीट को solve करना आई हो बच्चो आप सभी को मेरा वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा तो बच्चो आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक जरूर करें और सभी मेरे चैनल जारेडा उनलाइन क्लासिस को सस्क्राइब कीजिए चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलिए और इसी तरह बच्चो आप सभी मेरे साथ मेरे चैनल पे बने रहिए वीडियो को देखते रहिए आप सभी का बच्चो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद